प्रैक्टिस सारा खेल शुरू होगा दोस्तों प्रैक्टिस क्या होती है जानते हैं एक ही काम को बार-बार करने है कितनी बार करना जानते हैं जब तक आने ना लग जाए बड़े बड़े उधारन है ऑस्ट्रेलिया इंडिया के मैच में मेरि बाद ध्यान से सुनिएगा एक्जामपल भड़ा चौटा मर्म बढ़ा एक्जामकल युद्ध पी छोटा है मर्म बहुत बढ़ा इंटी ऐस्टिलिया के मेरिश में ब्रेड हग ने सचिन तेंदूलकर को बोल्ड मारा इन 2007 सेवें तेंदुलकर जब लॉट के पैविलीन जाने लगा ब्रेड होग के लिए बहुत बड़ा चीवेंट था कि ब्रेड होग अभी नया था नौसे किया था बारा साल पहले और तेंदुलकर का विक्ट लेना अपने आप में बहुत बड़ी अचीवेंट थी किसी बॉलर के सचिन रमेश तेंदुलकर के पास गया और उसने तेंदुलकर के बोला सर आप इस पर आटोगा दीजिए मेरे जिंदगी का बहुत सुने रहा दिन है आज कि आज मैंने आपको बोल्ड किया है सर बड़ी खुशी-खुशी में वह बॉल लेके गया एक ओनर के साथ और तेंदुलकर इसके बाद खेलें कम से कम 30-35 एंकाउंटर हुए उनके टेस्ट मैच में वन डे में टी-ट्विंटी में इवन आई-पील के ब्रेड होग तेंदुलकर की विकिट नहीं ले सका साथ ब्रेड होग तेंदुलकर की विकिट नहीं ले सका मैं कहानी आपको क्यों स खारा होगा बर्गर सेंडवे डोसा नहीं खारा होगा एक चीज़ कर रहा होगा क्या confidence रहा होगा एक line लिखने के बाद लिख दिया अब उसको प्रूफ करना है उस जैसा बन जा उस line को प्रूफ करने लायक बनना है उसको कितनी practice करी होगी कि इज़त खराब ना हो जाए आज आप लिख दो आप लिख दो और फिर उस line को प्रूफ करने के लिए अपने आपको मैं कहता हूँ जला डालो practice का बहुत बड़ा खेल है practice से बड़े-बड़े पहार हिट गए मैं एक कहानी सुना रहा था उस दिन भी किसी को पाबलो पिकासो की पाबलो पिकासो दुनिया के सरफिष पेंटर हुए M.F. Hussain से भी बड़े पेंटर हुए पाबलो पिकासो पाबलो पिकासो न्यू यॉयॉक में एक स्क्रीट में घुम रहे थे हो तो एक लेड़ी उनसे टकड़ाई उस लेड़ी ने पहचान लिया लेडी के हाथ ने थीस सक्ना आपलर के दिया और अवाव लेडी लेडी इस फो यू पींटिंग वर्त 50,00 अगा स्क्रीट पाइस,स लेडी को तो लेडी को तो विच्वासी नीवा क्या हाओ लेडी एक पाबलो पिकासो पाइस पेंटिंगा सिर्थी सक्टींंट वर्त रू 155 प्र॥ाइश। 50 नाख रूपे की पेंटिंग 30 सेकंड में उसमें पता किया पावलो पिकास कुछा रहती है। डूड़ी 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 एजिबीशन कहीं ती पावलो पिकासो की डूड़ी दूड़ीश्पीश। के पास पहुँची सर आपने मुझे पहचाना में वही लेडी हूँ मैं आपको मिली थी आपने मेरे लिए एक पेंटिंग ड्राव करी थी 30 सेकिंड में 50 लाख रुट पेंगी 50 लाख की है सर उसने बला मैंने बनाई है उसने बला सर मैं शीखना चाहती हूं 30 संट में 50 लाख की पेंटिंग कैसी बनाई bis जाती पावरन करका लूप मैं पेंटिंग आपने 30 सेकिंड में 50 लाख की बनी वी देखी उसको बनाने कि लिए मुझे 30 साल लगता है 30 साल लगता है it took me 30 long years to draw a painting worth rupees 50 lakh rupees in just 30 यह कुछ भी कर सकता है sir मेजर ध्यान चंद को hockey का चादूगर बोला जाता है hockey खेल रहे हैं practice किसके उपर करता है पट्री के उपर जो train railway track है उसके उपर practice कर रहे हैं ball और stick लेकर को ऐसे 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 सो गुमा रहे हैं कि ball गिरे नहीं balance बना रहे हैं उसका और match खिल रहे हैं Olympic के अंदर match खिलते रहे हैं लोगों ने stick तोड़के देखी कि साला इस आदमी का balance क्या है यह चिपका चिपका के चलता है कि magnet लगा है लगणी में क्या है stick में कुछ नहीं क्या था practice stick में क्या था practice half time तक एक goal ना किया major dhyansan से उसकी team ने पूचा ध्यान चन्दा क्या हो गया half time हो गया कोई goal नहीं या match हार जाएंगे ध्यान चन्द ने बोला रोख दो match और पता करो measurement करो यह goal post साला गड़ बड़ है इस goal post में खुच गड़ बड़ है उसने बोला major कैसी बाते करते हूँ are you mad? it's olympic यह कैसे possible है उसने बोला मैं नहीं जानता major dhyansan बहुत बड़ा नाम था तो referee आई measurement का instrument लेकिया है goal post major किया दो foot छोटा निकला इतना confidence extreme confidence सर practice से दुनिया में बड़े बड़े कीरतिमान होते हैं सर और यह आपको जिन्दगी में आसमान तक पहुचा सकता है